Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आज का हमारा टॉपिक है pyrrole. Pyrrole जो होता है ये एक heterocyclic compounds होता है। तो heterocyclic compounds क्या होते हैं इसके बारे में हमने पिछले वीडियो में भी डिस्कस किया था। तो यदि आपने वो वीडियोस अभी तक नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ से जाके वो वीडियोस देख सकते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है pyrrole. तो सबसे पहले क्वेश्चन ये आता है कि हम pyrrole जो होता है उसको heterocyclic compounds क्यों कहते हैं। Pyrrole एक heterocyclic compounds है क्योंकि heterocyclic compounds वे साइक्लिक कंपाउंड्स होते हैं जिनकी साइक्लिक रिंग में कार्बन के अलावा एक और अन्य एटम जैसे कि नाइट्रोजन, ऑक्सीजन या फिर सल्फर भी होता है, उनको हम heterocyclic compounds कहते हैं। तो आप pyrrole की स्ट्रक्चर में भी देख सकते हैं, यहाँ पे कार्बन के अलावा एक और एटम प्रेजेंट है, वो है आपका नाइट्रोजन, इसलिए हम इसको pyrrole को एक heterocyclic compound कहते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे फोर कार्बन प्रेजेंट है pyrrole की स्ट्रक्चर में एंड कार्बन के अलावा यहाँ पे एक और एटम यानी नाइट्रोजन भी प्रेजेंट है, तो इसलिए हम पायरोल्स को एक heterocyclic compound कहते हैं। तो I hope आपको यहाँ तक ये समझ में आया होगा। इसके बाद हम इसकी यदि नंबरिंग करें, ये कितने मेंबर रिंग होती है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ से हम नंबरिंग करेंगे one two three four and five, तो ये एक फाइव मेंबर रिंग होती है। तो इसके बाद आपको यहाँ पे एक और बात याद रखनी है कि ये जो आपकी टू वाली पोजीशन होती है एंड फाइव वाली पोजीशन होती है, ये आपकी अल्फा पोजीशन होती है एंड थ्री और फोर वाली जो होती है ये आपकी बीटा पोजीशन होती हैं। तो आपको ये याद रखनी है अल्फा पोजीशन कौन सी होती है एंड बीटा पोजीशन कौन सी होती है। इसके बाद हम देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट। तो नेक्स्ट में यहाँ पे लिखा हुआ है कि पायरोल्स जो होता है एक फाइव मेंबर्ड होता है। मैंने अभी आपको इसमें नंबरिंग करी थी। तो पायरोल्स क्या होता है, एक फाइव मेंबर्ड होता है जो कि एक नाइट्रोजन युक्त होता है, यानी इसमें एक नाइट्रोजन प्रेजेंट होता है एंड विषम चक्रीय यौगिक यानी एक heterocyclic compound होता है। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है बनाने की विधि, यानी पायरोल्स के बनाने की विधि, मेथड ऑफ प्रिपरेशन। तो पायरोल्स को हम टू टाइप से बना सकते हैं। फर्स्ट है हमारा एसिटिलीन से एंड सेकंड है हमारा फ्यूरॉन से। तो सबसे पहले हम देखेंगे एसिटिलीन से। तो फर्स्ट है हमारा एसिटिलीन से। तो एसिटिलीन से हम किस प्रकार पायरोल्स को प्रिपेयर कर सकते हैं, तो जब हम एसिटिलीन की अभिक्रिया यानी जब हम एसिटिलीन की रिएक्शन अमोनिया से कराते हैं तो हमारा pyrrole बनता है। तो यहाँ पे आप रिएक्शन में भी देख सकते हैं कि यहाँ पे हमने लिया हुआ है एसिटिलीन और इसकी रिएक्शन कराई है हमने अमोनिया से। तो जब हम एसिटिलीन की रिएक्शन अमोनिया से कराते हैं तो यहाँ पे हमारा ये pyrrole बन जाता है। तो सेकंड है हमारा फ्यूरॉन से। तो जब फ्यूरॉन की रिएक्शन हम अमोनिया से कराते हैं तो हमारा pyrrole बनता है। यहाँ पे आप इसकी भी रिएक्शन देख सकते हैं। इसकी रिएक्शन जो बहुत ही इजी है, आप आसानी से इनको कर सकते हो। तो यहाँ पे हमने लिया हुआ फ्यूरॉन और इसकी रिएक्शन हमने कराई है अमोनिया से। तो जब हम फ्यूरॉन की रिएक्शन अमोनिया से कराते हैं तो हमारा pyrrole बनता है और यहाँ से एच टू ओ निकल जाता है। तो ये रिएक्शन किस प्रकार हुई यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे ये जो अमोनिया है ये टूटा आपका एच टू और एन एच में।
तो ये जो एच टू है वो ओ के साथ मिलकर के ये एच टू ओ बन गया और ये वाटर जो है वो बाहर निकल गया। इसके बाद बचा यहाँ पे एन एच, तो यहाँ पे जो एन एच है यहाँ पे ऐड हो गया। तो इस प्रकार आपका ये पायरोल्स बन करके तैयार हो गया। इसके बाद हम देखते हैं फिजिकल प्रॉपर्टीज़। तो पायरोल्स की फिजिकल प्रॉपर्टीज़ क्या हैं? तो फर्स्ट है हमारी कि जो पायरोल्स होता है ये रंगीन द्रव होता है, यानी कलरलेस लिक्विड होता है। सेकंड है कि ये वाटर में अल्प विलय होता है, किंतु ये अल्कोहल और ईथर में विलय होता है। इसके बाद लास्ट है आपका कि पायरोल्स को हवा में खुला रखने पर ये काला पड़ जाता है। तो ये थी इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़। इसके बाद हम देखते हैं पायरोल्स की केमिकल प्रॉपर्टीज़। की केमिकल प्रॉपर्टीज़ को देखने से पहले आपको एक पॉइंट याद रखना है जो कि पायरोल्स की केमिकल प्रॉपर्टीज़ को समझने में आपकी बहुत ही हेल्प करेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप भी अपनी कॉपी में नोट करके ये लिख सकते हैं कि पायरोल्स में जो इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन होती है वो अल्फा पोजीशन यानी टू एंड फाइव पोजीशन पर होती हैं। ये मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि अल्फा पोजीशन कौन सी होती है एंड बीटा पोजीशन कौन सी होती है। तो पायरोल्स के केस में जो पायरोल्स होता है वो इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन को शो करता है और पायरोल्स में जो इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन होती है वो मोस्टली अल्फा पोजीशन पर ही होती है, यानी टू एंड फाइव पोजीशन पर ही होती हैं। तो क्वेश्चन यहाँ पे आपके भी दिमाग में आ रहा होगा कि पायरोल्स में जो इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन होती है वो बीटा पोजीशन पर क्यों नहीं होती है, अल्फा पोजीशन पर ही क्यों होती हैं। तो यहाँ पे आप इस रिएक्शन की मदद से समझ सकते हैं कि पायरोल्स के केस में electrophilic substitution reaction alpha position पर ही क्यों होती हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे हमने लिया हुआ है पायरोल्स और जब हम पायरोल्स की रिएक्शन यहाँ पे हमने लिया हुआ है इलेक्ट्रोफाइल, यहाँ पे हम कोई भी इलेक्ट्रोफाइल यूज़ कर सकते हैं। तो जब हम पायरोल्स की रिएक्शन इलेक्ट्रोफाइल से कराते हैं तो सबसे पहले इलेक्ट्रोफाइल जो होता है वो मान लीजिए कि इलेक्ट्रोफाइल अल्फा पोजीशन पर अटैक करता है। जब हमारा इलेक्ट्रोफाइल पायरोल्स की अल्फा पोजीशन पर यानी टू एंड फाइव पोजीशन पर अटैक करता है तो हमें जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर प्राप्त होती है वो हमें थ्री रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर प्राप्त होती हैं। जबकि जब ये इलेक्ट्रोफाइल पायरोल्स की बीटा पोजीशन पर यानी थ्री एंड फोर पोजीशन पर अटैक करता है तो हमें जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर प्राप्त होती हैं वो हमें टू रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर प्राप्त होती हैं। तो आपको ये पता है कि जितनी ज़्यादा जिसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ज़्यादा होती है उतना ही ज़्यादा वो कॉम्प्लेक्स स्टेबल होता है। तो अल्फा पोजीशन पर हमारी ज़्यादा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनती है कंपेयर टू बीटा पोजीशन, इसलिए जो इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन होती है पायरोल्स के केस में वो अल्फा पोजीशन पर ही होती हैं, बीटा पोजीशन पर बहुत ही कम होती हैं। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा कि पायरोल्स के केस में जो इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन होती हैं वो अल्फा पोजीशन पर ही होती हैं।
तो इसके बाद हम देखते हैं इसकी केमिकल प्रॉपर्टीज़। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं केमिकल प्रॉपर्टीज़ पायरोल्स की। तो पायरोल्स जो होता है वो इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन को शो करता है। तो फर्स्ट है हमारा इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन। तो पायरोल्स के केस में जो इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन होती है वो अल्फा पोजीशन पर यानी टू एंड फाइव पोजीशन पर ही होती हैं। तो पायरोल्स की जो इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन शो करता है वो कौन कौन सी होती हैं यहाँ पे हम देख लेते हैं। तो फर्स्ट है हमारी नाइट्रेशन। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जब हम पायरोल्स की रिएक्शन नाइट्रेशन हम कराते हैं एच एन ओ थ्री से, तो जब हम पायरोल्स की रिएक्शन एच एन ओ थ्री से कराते हैं तो हमारा टू नाइट्रो pyrrole बनता है। तो ये किस प्रकार से रिएक्शन प्रोसीड होती है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो एच एन ओ थ्री है ये आपका टूट जाता है O H minus and N O two plus में। तो एन ओ टू प्लस जो है ये हमारा इलेक्ट्रोफाइल, और आपको पता है कि पायरोल्स के केस में जो इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन होती है वो अल्फा पोजीशन पर होती हैं। तो ये जो एन ओ टू प्लस है यानी जो इलेक्ट्रोफाइल है ये अटैक करेगा अल्फा पोजीशन पर और यहाँ पे जाके ये जुड़ जाता है। तो आपका ये बन जाता है टू नाइट्रो pyrrole, यानी जब यहाँ पे आप नंबरिंग करते हैं वन एंड टू तो ये होगा आपका टू नाइट्रो pyrrole. I hope आपको ये समझ में आया होगा नाइट्रेशन। नेक्स्ट है हमारा सल्फोनेशन। तो जब हम पायरोल्स का सल्फोनेशन कराते हैं तो हम H two S O four से इसकी रिएक्शन कराते हैं। आपको पता होगा कि जब भी हम किसी भी सल्फोनेशन कराते हैं तो वहाँ पे हम H two S O four use करते हैं। तो जब हम पायरोल्स की reaction H two S O four से कराते हैं तो हमारा जो कंपाउंड प्राप्त होता है वो होता है टू सल्फोनिक पायरोल्स। तो ये जो रिएक्शन है वो किस प्रकार प्रोसीड हुई यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये जो H two S O four है ये यहाँ पे टूट गया O H minus and S S O three H. जो S O three H plus है ये हमारा एक इलेक्ट्रोफाइल की तरह वर्क करेगा और इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा अल्फा पोजीशन पर, ये आपको पता है। तो यहाँ पे हमारा जो प्राप्त होगा ये प्राप्त हो जाएगा टू सल्फोनिक pyrrole. नेक्स्ट है हमारा हेलोजिनेशन। तो जब हम पायरोल्स की रिएक्शन किसी भी हेलोजन से करा सकते हैं, यहाँ पे हमने क्लोरीन लिया हुआ तो आप ब्रोमीन या आयोडीन किसी से भी करा सकते हैं। तो जब हम हेलोजिनेशन कराते हैं पायरोल्स का, यानी जब हम पायरोल्स की रिएक्शन क्लोरीन से कराते हैं तो हमारा टू क्लोरोपायरोल्स प्राप्त होता है। इसके बाद देखते हैं हम नेक्स्ट। नेक्स्ट है हमारा फ्रेंडल क्रॉफ्ट रिएक्शन यानी फ्रेंडल क्रॉफ्ट अभिक्रिया। तो जब हम पायरोल्स की रिएक्शन सी एच थ्री आई से कराते हैं तो हमारा ये वाला कंपाउंड प्राप्त होता है। यहाँ पे जो सी एच थ्री आई है C H three plus and I minus में टूट जाता है और सी एच थ्री प्लस जो ये इलेक्ट्रोफाइल की तरह वर्क करेगा, जो इलेक्ट्रोफाइल होता है वो पायरोल्स के केस में अल्फा पोजीशन पर जुड़ जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सी एच थ्री जो है वो अल्फा पोजीशन पर जुड़ गया है। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे फ्यूरोन्स के बारे में, जो भी एक heterocyclic compound है। Thanks for watching my video.